नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News. पेश है 26 जुलाई, मंगलवार सुबह सवा आठ बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान सरकार ने वर्ष में दो बार विभागीय पदोन्नति समिति की बैठक आयोजित किए जाने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। इस निर्णय के बाद सभी विभागों में विभागीय पदोन्नति समिति की नियमित बैठक के बाद भी रिक्त बचे पदों के लिए समिति की एक बैठक और आयोजित हो सकेगी। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के अनुसार सभी सेवाओं में पदोन्नति से भरे जाने वाले पदों पर यदि नियमित डीपीसी 30 सितंबर से पूर्व हो जाती है एवं डीपीसी के पश्चात किसी पद या संवर्ग के 15 प्रतिशत से अधिक पद 31 दिसंबर तक रिक्त हो जाते हैं तो ऐसे पदों को भरने के लिए डीपीसी अनुशंसाओं का रिव्यू किया जा सकेगा तथा उसी वित्तीय वर्ष में 31 मार्च तक डीपीसी कर भरा जा सकेगा। उल्लेखनीय है कि वित्तीय वर्ष में एक अप्रैल से पदोन्नति की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। अधिकांश विभागों में जून जुलाई तक वार्षिक नियमित पदोन्नति समिति की बैठक आयोजित कर ली जाती है। राजस्थान में नशे पर नियंत्रण के लिए शीघ्र ही एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स का गठन किया जाएगा। ये टास्क फोर्स विशेष रूप से नशे के कारोबार पर नियंत्रण करने का कार्य करेगी। मुख्य सचिव उषा शर्मा ने कहा कि प्रदेश के लोगों एवं युवाओं को नशे की गिरफ्त से बचाने के लिए राज्य सरकार प्रतिबद्ध है। मुख्य सचिव सोमवार को शासन सचिवालय में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो, गृह मंत्रालय, भारत सरकार द्वारा आयोजित चौथी राज्य स्तरीय नार्को कोऑर्डिनेशन बैठक की अध्यक्षता कर रही थी। इंडियन नर्सिंग काउंसिल और राजस्थान सरकार के बीच नर्सिंग संस्थानों की मान्यता को लेकर चल रहे विवाद के बीच अब विद्यार्थी स्वयं को असहाय महसूस कर रहे हैं। आईएनसी ने कुछ कॉलेजों की मान्यता के संबंध में विद्यार्थियों की ओर से पूछे गए सवाल पर दो टूक कह दिया है कि उनका कॉलेज आईएनसी में सूचीबद्ध नहीं है। इन जवाबों के बाद राजस्थान में शुरू किए गए नए सरकारी नर्सिंग कॉलेजों में अध्ययन करने वाले विद्यार्थियों के लिए भी संकट बढ़ गया है। राजस्थान में निजी व सरकारी क्षेत्र के करीब 150 कॉलेजों में से 50 प्रतिशत आईएनसी की सूची में नहीं है। हाल ही में आईएनसी जयपुर के दो संस्थानों में नर्सिंग पाठ्यक्रमों की मान्यता रद्द कर चुकी है। राजस्थान में जलदाय विभाग की ओर से गांव-गांव हर घर जल उत्सव मनाया जाएगा। जल जीवन मिशन के तहत हर घर जल कनेक्शन से शत प्रतिशत जुड़ चुके प्रदेश के 33 जिलों के चौदह सौ इकतीस गाँव के ग्राम पंचायतों में 27 जुलाई को ये उत्सव मनाया जाएगा। इसके लिए विशेष ग्राम सभाएँ आयोजित होंगी। ग्राम सभा के दौरान ही सभी ग्रामवासियों की मौजूदगी में संबंधित गाँव के शत प्रतिशत नल कनेक्शन से जुड़ने का हर घर जल विलेज सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। ग्राम सभा में सर्टिफिकेट प्रदान करने की पूरी कार्यवाही का वीडियो तैयार किया जाएगा, जिसे आईएमआईएस पर भी अपलोड किया जाएगा। राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र तीन दिवसीय बीकानेर जिले के दौरे पर आएंगे। जिला प्रशासन ने उनके दौरे की तैयारियां शुरू कर दी है। राज्यपाल कलराज मिश्र उनतीस जुलाई को सुबह 11 बजे नाल एयरपोर्ट पहुंचेंगे। सुबह ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर राजस्थान पशु चिकित्सा एवं पशु विज्ञान विश्वविद्यालय के समारोह में शिरकत करेंगे। दोपहर एक दस पर जिले के चार विश्वविद्यालयों के कुलपतियों की बैठक लेंगे। शाम को पाँच पच्चीस पर देशनोक के लिए प्रस्थान करेंगे।
राज्यपाल कलराज मिश्र 30 जुलाई को प्रातः साढ़े ग्यारह बजे बीकानेर में केंद्र सरकार की विभिन्न योजनाओं की समीक्षा करेंगे। उदयपुर एसीबी की टीम ने सोमवार को कार्रवाई करते हुए आबकारी विभाग मावली के प्रहराधिकारी रविंद्र सिंह खिंची को गिरफ्तार किया। वहीं उसके अनुबंधित वाहन चालक भैरू सिंह चुंडावत को नामजद किया। बताया जा रहा है कि आरोपी प्रहराधिकारी ने हाईवे स्थित एक ढाबे पर जाकर संचालक को धमकाया, उसे अवैध शराब के धंधे की कार्यवाही में फंसाने का डर दिखाया। इस दौरान आरोपी ने ढाबे पर संचालक की अलमारी में पड़े सैंतालीस हजार आठ सौ रुपये भी निकाल लिए। इसको लेकर परिवादी ने एसीबी में शिकायत की थी। एसीबी की ओर से 19 जुलाई को शिकायत की पुष्टि की गई। जोधपुर में कायलाना झील में सोमवार को पर्यटकों से भरी एक नाव के पलट कर डूब जाने की सूचना से हड़कंप मच गया। सूचना मिलते ही पुलिस प्रशासन के साथ अन्य विभाग के अधिकारी व कर्मचारी वहां पहुंचे। वहां पहुंचने पर पता चला कि ये सिर्फ एक मॉक ड्रिल थी, जो अधिकारियों के पहुंचने व रिस्पांस टाइमिंग की जांच की जा रही थी। इसके बाद अधिकारियों ने राहत की सांस ली। बीकानेर पर मानसून एक बार फिर मेहरबान है। सावन के दूसरे सोमवार को भी बीकानेर में कई जगह तेज तो कहीं रिमझिम बारिश ने मौसम खुशनुमा कर दिया। सुबह से तेज बारिश की उम्मीद के बीच दोपहर में बादलों ने बरसना शुरू किया। कुछ देर की बारिश के बाद शहर के कई एरिया में सड़कों पर पानी जमा हो गया और लोगों को बड़ी मुश्किल से रास्ता पार करना पड़ा। दरअसल सुबह से ही बीकानेर में बादलों की आवाजाही जबरदस्त थी। काले बादलों ने जैसे ही शहर को चारों ओर से घेर लिया था और थोड़ी ही देर में बारिश हो गई। जोधपुर शहर के प्रतापनगर सदर थाना के अंतर्गत नेशनल हैंडलूम के पास मेवाड़ा वाइन शॉप के बाहर खड़ी एक बोलेरो पिकअप में से तीन लाख की नकदी से भरा बैग चोरी हो गया। एक युवक अपने दो साथियों के साथ ये राशि लेकर मोटरसाइकिल पर फरार हो गया। घटना सोमवार दोपहर करीब ढाई बजे की है, जो वहां लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। सूचना मिलने पर पुलिस अधिकारी मौके पर पहुंचे और जांच शुरू की। नोखा में सावन मास के दूसरे सोमवार को शिवालयों में हर हर महादेव का जय घोष गुंजायमान हो गया। मंदिर सोमवार को श्रद्धालुओं से भरा रहा। वहीं भूतनाथ मंदिर, तिरुपति नगर स्थित लक्ष्मी नारायण मंदिर, गंगा गौशाला स्थित पशुपतिनाथ मंदिर, तहसील स्थित अंकेश्वर महादेव मंदिर में भोलेनाथ को अक्षत, फूल, धतूरा और भांग चढ़ाकर मन्नतें मांगी गई। शांतिवन स्थित भूतनाथ मंदिर में पार्षद मनोज ओझा के साथ कई लोगों ने पूजा अर्चना की। जोधपुर जिले की लोहावट पुलिस ने थाने के आगे से चुराई गई बाइक सहित कस्बे में हुई तीन बाइक चोरी की वारदातों का खुलासा करते हुए तीन आरोपियों को गिरफ्तार करने में सफलता प्राप्त की है। पुलिस ने आरोपियों के पास से दो चुराई गई बाइक भी बरामद की है। ग्रामीण पुलिस अधीक्षक अनिल कियान ने बताया कि आरोपी खारा के अशोक बिश्नोई, पवन कुमार बिश्नोई और नरेश कुमार बिश्नोई को दस्तयाब कर पूछताछ की गई, जिसमें बाइक चोरी करना स्वीकार किया गया। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को नई दिल्ली में 9 अगस्त को इकतालीसवें राष्ट्रीय व्यापारी दिवस पर भारतीय उद्योग व्यापार मंडल के होने वाले एक कार्यक्रम में निमंत्रित किया गया है। श्री बिरला ने सहर्ष स्वीकार करते हुए समारोह में भाग लेने का आश्वासन दिया।
शिष्टमंडल में भारतीय उद्योग व्यापार मंडल के राष्ट्रीय चेयरमैन बाबूलाल गुप्ता, राष्ट्रीय अध्यक्ष विजय प्रकाश जैन, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रामावतार अग्रवाल, राष्ट्रीय मंत्री राकेश यादव और ऑल इंडिया ऑयल मिल के अध्यक्ष सुरेश नागपाल शामिल रहे। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद द्वारा जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय के नया परिसर में वृक्ष मित्र अभियान के तहत पौधारोपण कार्यक्रम आयोजित किया गया। वृक्ष मित्र अभियान के तहत पूरे देश में एबीवीपी के बैनर तले एक करोड़ पौधे लगाए जाएंगे। जोधपुर प्रांत में एक लाख और जोधपुर शहर में दस हजार पौधारोपण के लक्ष्य के साथ सोमवार को नया परिसर ने पौधारोपण कर अभियान की शुरुआत की। आम आदमी पार्टी ने प्रदेश के सबसे बड़े अस्पताल एसएमएस की अव्यवस्थाओं का आरोप लगाया है। पार्टी के पूर्व सचिव देवेंद्र शास्त्री ने प्रेस वार्ता में कहा कि एसएमएस अस्पताल का सिस्टम करप्ट है, जिसकी वजह से गहलोत सरकार बेहतर स्वास्थ्य सेवाएं देने में विफल साबित हो रही है। सरकार को इधर उधर पैर मारने के बजाय शिक्षा और स्वास्थ्य पर फोकस करना चाहिए, बाकी काम राजस्थान की जनता खुद कर लेगी। उन्होंने कहा कि सिस्टम फेल होने की सबसे बड़ी वजह चिकित्सकों की कमी और मॉनिटरिंग का अभाव है। इसके अलावा सरकार ने चिकित्सकों को निजी प्रैक्टिस की छूट दे रखी है। राजस्थान के स्कूलों में अब बच्चे अपने प्रदेश की कला और संस्कृति से परिचित होंगे। उन्हें खेल खेल में राजस्थान के बारे में जानकारी दी जाएगी। इतना ही नहीं, उनमें विज्ञान के प्रति रुचि जगाने का प्रयास भी किया जाएगा और ये सब होगा नो बैग डे वाले दिन। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बजट घोषणा को अमली जामा पहनाते हुए शिक्षा विभाग ने स्कूलों में नो बैग डे की शुरुआत कर दी है, जिसके मुताबिक अब स्कूलों में केवल पाँच दिन पढ़ाई होगी और एक दिन यानी शनिवार को बच्चे बैग लेकर स्कूल नहीं आएंगे, यानी स्कूलों में सप्ताह में पाँच दिन पढ़ाई होगी। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।